नमस्कार मित्रों, जय माता दी। मित्रों, हिंदू धर्म में दीपक को सकारात्मक ऊर्जा का प्रतीक माना गया है। ऐसी इसलिए मान्यता है कि रोजाना घर में दीपक जलाने से भगवान प्रसन्न होते हैं और साथ ही साथ वास्तु दोष भी दूर हो जाता है। कहा जाता है कि अगर कोई नियमित पूजा नहीं कर सकता तो उसके घर में रोजाना एक दीपक तो जलाना ही चाहिए। माना जाता है ऐसा करने से देवी देवताओं के साथ साथ पितृदेव भी प्रसन्न होते हैं। आइए जानते हैं घर के किस कोने में किस तरीके से दीपक जलाने से लाभ की प्राप्ति होती है और पितृपक्ष में आप एक दिया, एक दीपक घर के इस कोने में जरूर जला दें। इससे करने से आपको पितृदोष आपका पितृ आशीर्वाद में बदल जाएगा और आप लोगों को सभी कष्टों से, सभी प्रकार की समस्याओं से आप लोगों को छुटकारा भी मिलेगी। तो वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। मित्रों, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार घर के किचन में मां अन्नपूर्णा का वास होता है। चूल्हे के दोनों तरफ सतर्कतापूर्वक दीपक जलाने से मां अन्नपूर्णा संपन्न प्रसन्न होती हैं और जिसके घर में अन्न का अभाव नहीं रहता और साथ ही मां अन्नपूर्णा की विशेष कृपा भी प्राप्त होती है। वैसे तो मान्यता के अनुसार शुक्रवार के शाम घर के ईशान कोण में गाय के घी का दीपक जलाना बहुत ही शुभ होता है। कहा जाता है कि एक ही घर के ईशान कोण में दीपक जलाने से मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। बता दें कि इस दीपक में लाल रंग के बाती का इस्तेमाल करना बहुत ही शुभ होता है। वहीं आर्थिक परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए दक्षिण दिशा में तेल का दीपक जलाया जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सुख समृद्धि में वृद्धि के लिए घर के मुख्य द्वार के बाहर ही रोज और शाम सुबह दीपक जलाना शुभ होता है। ऐसा करने से घर में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं करती है। यहाँ सरसों के तेल का दीपक जलाना बहुत ही शुभ होता है। मित्रों, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार पीपल के वृक्ष में देवता और पितृ पूर्वजों का वास होता है। ऐसे में रोजाना पीपल में जल देना बहुत ही शुभ होता है। इसके अलावा रोजाना पीपल के पेड़ के नीचे घी का दीपक जलाने से पितृदेव प्रसन्न होते हैं, जिससे पितृ दोष से मुक्ति मिलती है और पितरों के आशीर्वाद को पाने के लिए आप लोगों को भी सफलता मिलती है। ये तो बात रही कि आप किस प्रकार से दीपक रोजाना घर में जला सकते हैं। अब मित्रों, आइए जानते हैं कि इस पितृदोष के समय में, पितृपक्ष के समय में घर के कौन से कोने में दीपक जलाने से आप लोगों को पूर्वजों का आशीर्वाद मिलेगा और आप लोगों की सारी समस्याएं, सारी कष्टें और सारी जितनी भी परेशानियां हैं वो दूर हो जाएंगी और किस प्रकार से जीवन में आप सफलता को पा सकोगे और सारे के सारे इच्छाओं को भी पूर्ण कर सकोगे। तो मित्रों, आइए इसके बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। मित्रों, पितृदेव को प्रसन्न करना बहुत ही आसान होता है और आपका यह पितृपक्ष का पंद्रह पंद्रह दिन का समय आपके लिए और आपके परिवार के लिए बहुत ही खास होता है, क्योंकि पितृदेव इन पंद्रह दिनों में आप लोगों को अलग-अलग तरह से बहुत सारे नए-नए सुझाव भी देते हैं, नए-नए आप लोगों को इस समय सकारात्मक परिवर्तन भी देता हुआ दिख रहा है। वैसे तो हर इच्छाओं को पूर्ण करने के लिए भगवान आप लोगों की सारी मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए अलग-अलग तरह के उपाय भी बताए गए हैं, लेकिन आप लोगों को पितृदोष के समय, पितृपक्ष के समय, इस समय पितरों का आशीर्वाद पाने के लिए आप दक्षिण दिशा में दीपक जलाएं। यह दीपक आप लोगों को सफलता की ओर ले जाएगा। आप लोगों के जीवन की सारी बाधाओं को, सारी समस्याओं को, सारे कष्टों को और जितने भी प्रकार के जो भी आपके कष्ट हैं उन सबों को दूर करके जीवन में आपको सफलता दे देगा और आप भी प्रसन्न रहेंगे और आपके घर परिवार वाले भी आप पर बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न रहेंगे। मित्रों, आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें।